मुझे आज बहुत खुशी है कि मैं दूसरी बार आपके दीच में आ सका और इस बार आपसे कुछ और ऐसी बातें करने के लिए जो अपने देश और आज के समाज की जरूरते और अरिस्तितियों के हिसाब से बहुत आधशक है सबसे पहले मैं आभार गयक्त करता हूं आप सभी का कि यहां उपजित हैं दूसरा आभार गयक्त करता हूं उनफ सभी सहयोगियों का संस्थाओं का आगे के जीवन में बहुत आपश्यक होगा फिर दिनً जब हमें दूसरी स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ी पड़ेंगे यह अमारे जो बुजर्ग पीड़ी के नागरिक है इनों ने तो एक बार हमें आजाद कराया अंग्रेजों की गुलामी से इस्ट इंडिया कंपणी की गुलामी से आने वाले तीन चार दर्शों में हम सब हि हमारे भारत देश में दीरे दीरे जो परिस्थितियां बन रही है वह भारत को फिर से गुलाम बनाने की बन रहे हैं अगर आप भ्यांत से समाचार पत्र पहते हो तो पिछले लड़ों के दो परशों से हर दूसरे तीसरे दिन या सफ़ता हमें एक वार ऐसी निउस आती है कि भारत की पुलिस ने किसानों के आंप लाटी चार्च किया उनके उपडोन चलने उनकी जमीन शीदने की को ट्यार नहीं है वह झांवर्जस्ति उनसे जमीन शीदने की कोशच कि ऐसी रोज-रोज खबरे आप सुन लेगे कभी बंगाल में इसंगोर से वो खवर आती है प्रदेश में गाजिया बाद से आती है कभी उडीसा में वहरंपुर से आती है तो करनाटक में कोलार से आती है बारत के सभी राज्यों में बहुत तकलीफ की इस्तिती बन गई है किसानों की जमीने चीनी जा रही है और सरकारे उन जमीनों को विदेशी कमपणियों को बेच आपको सुनकर आश्यर होगा कि जो जमीने किसानों से दो पांच दस रुपए स्क्वेर फिट में ली जाती है विदेशी कमपणिया उसी जमीन को पंद्रे हजार रुपए स्क्वेर फिट में बेचती है हमारे भारत देश में पिछले लगवाग सेड़ दो बरशों से कहते हुए मुझे दुख है कि आज तक की तारीख में जब मैं आपसे बात कर रहा हूं बारत के किसानों की लगवग पचीस लाख एकड़ जमी पचीस लाख एकड़ जमी चीनी जा चुकी है और विदेशी कमपणियों को बेची जा चुकी है और ये जमीन मैंने आपसे कहा 50 पैसे स्वैर फिट, 1 रूपए स्वैर फिट, 2 रूपए स्वैर फिट से लेकर 50-600 रूपए स्वैर फिट तक ली गई और विदेशी कमपणियों ने उसको खरीद कर 15-20 रूपए स्वैर फिट का भाव कर दिया मने लूट किसानों की मुनाफ़ा विदेशे होगा ऐसे हाला जब देश में बनने सब शुरू हो तो मुझे याद आता है वो जमाना जब इस इंडिया कंपोनी भारत के किसानों से जमीने चीनती थी और इस इंडिया कंपोनी अंग्रेजी कंपोनियों को जमीने बेच दी एक जदिकारी इस देश में आया था सन 1890 की घटना है सन 1890 में एक अंग्रेज जदिकारी आया था उसका नाम था डलहुजी डलहुजी ने भारत देश में गवर्नर जर्णल बनने के बार एक कानून बनाया और उस कानून का नाम रठा लेंड एक्विजिशन एक्ट जमीन आठाए सो नब्बे में जालहुजी ने बनाया अठाए सो चौरानवे से ये कानून भारत पर लागू हो गया और एक्विशन चौरानवे के बाद उन्वीश सो सहितालीस तक लगादार लगवद देश सो बर्शों तक इस देश किसानों की जमीने चीनी गई पूरी की पू पूरी तरह से अंग्रेजों के गुलामी में चले गए और आपको सुनकर अश्यर होगा कि अंग्रेजों की सरकार में जो जमीने चीनी वह आजदी के बार 1948 में या उसके आगे के वर्शों में किसानों को वापस देनी चाहिए थी वह भारत की सरकार में आज तक वापस नही कि वह आज भी अंग्रेजों से चीनी हुई जमी बारत सरकार के कबजें में आई बारत सरकार में उसको अपनी संपत्ती बताना शुरू करते हैं इस देश की सरकार के पास जितनी भी जमीन है वह दुरभागी से 1947 के पहले अंग्रेजों बारत चीनी गई है और भारत के दुक होता है कि जितनी वरवरता और प्रूरता से अंग्रेजों की सरकार जमीने चीनती थी उससे भी जधार भारत से अ다가 करें जमी जो पारती यह जो किसानों की बात करने वाली फार्टी है मज़दूरों की बात करने वानी जो पार्टी है उस कम्युनिस्ट पार्टी ने भी अपना असली चेहरा आप दिखा दिया है और पता चल रहा है कि वो कितने किसान के विरोधी है और कितने मज़दूरों के विरोधी है नंदी ग्राम के एक किसान जमीन बेचने को तैयार नहीं है कम्यूनिस्ट सरकार वहाँ के फुख्यमंत्री अपनी पुलिस को जैसे जर्णल डायर आदेश देता था जलियावाला बाग में की सानों को बर रही हैं हरब फुलिस से उनका मुकाबला हो रहा है और बार बुलियां चल रही हैं और निरपरात किसान में सिंगूर में भी वहीव हो रहा है धंती ग्राम में वहीव हो रहा है मेरा तो हिर्दय काम गया यह समझ कर जानकर सुनकर कि कम्यूनिस्टों की सरकार भी इतनी निर्दई हो सकती है था काम पते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि क्या गूसरी पारी की सरकार हो वो और किसानों की सरकार नहीं रह गही है वो बड़े-बड़े पूची पतियों की उत्योग पतियों की या दलालों की सरकार बनकर हमारे सामने आई है नल्ली ग्राम की जमीन चीनी जा रही है इंडोनेशिया की एक कमपणी के लिए इंडोनेशिया के एक कफ़िणी भारत में आंकर कोई कारखाना लगाना चाहती है उसकेलिए उनको districts लिए उनको हुजार वेक्र जमीन चाहिए तो जमीन चीह जा रहे हैं किसानों और दुख मार का है कि वह जमीन की पासल यो चावल की तीन 31 हुजा इस आम किसांद पिचारे कमजोर मजबूर असंगडित गालियों के लाड़ियों के गोलियों के शुकार है ऐसा मावल दूरे देश में बने आया है मैं आप सभी नागरिकों को विदंपी करने आया हूं को यह कि आप इस बात को ध्यान से समझ ले सरकारे आपकी नहीं है मेरी नहीं किसानों की नहीं मजबूरों की नहीं सरकारे और विदेशों से आये हुए व्याबारियों की है उद्योगपतियों की है उनके हित्मे कानून बना रही है और उनके हित्मे ही उनको चला रहे हैं आपको मालूम है कैसे कानून बन रहे हैं इस देश में आजकल आप नाब है Special Economic Zone, SEZ, Special Economic Zone, बाकी Economic Zone से अदब क्या है, साधारण Economic Zone पूरे भारत में है, जिनको आप Industrial Area कहें, जैसे माँ लीजिए, जलंदर जलेका कोई Industrial Area है, वो Economic Zone है, माँ लीजिए, अमरसर जलेका कोई Industrial Area है, वो Economic Zone है, अब सरकार कह रहे हैं, कि ये जलंदर अमरसर के जो Industrial Area है, या लुद्याना का जो Industrial Area है, अब इससे काम नहीं चलेगा, अब Special Economic Zone चाहिए, ये Special क्या होता है, Special Economic Zone के बारे में, भारत देश के मानिज्य मंत्री को, मैंने एक पत्र लिखा, जिसका नाम है कमदना, और उनको पूछा, कि भारत में तो कम से क 680 Economic Zone पहले से बने हुए हैं, जैसे अमरसर में एक Economic Zone पहले से बने हुए हैं, जलंधर का एक, रुध्याना का एक, और अगर आप जाएंगे तो दिल्ली में तो 20-25 हैं, फिर गाजियाबाद में, बरेली में, आगरा में, हर बड़े जिले में, एक नाइक इंडस्ट्रीय ले Economic Zone का मतलब यह है, कि जिस Company ने वो एरिया खरीदा, इसको आप ध्यान से सुनिए तो समझ में आए, जिस Company ने वो एरिया खरीदा, वो पूरी की पूरी मालिक है उस एरिया की Company, और मालिक कैसे है, मांग दीजिए, मैं एक उधारत से समझाता हूँ, दस्वा के आसपास किसी Company फिनी ने 10k एकड जमीनक्रा के लिए तो वो दासओं हजार एकड जमीन एंधर आप हो प्रवयेश नहीं कर सकेके, हैं संऑ अगरो princip में सब्रेंगा में पंजाम में रहने वाले लोगalnızा में से रहने वाले लोग लोग तो समझे लें बुइन पर के लिए जमीन नहीं कर सके जब तक वो company आपको पर्मीशन ना दे। ये कुछ इस तरह को कहानी है कि आप यहां दसवा से अमेरिका चले जाएं तो अमेरिका के किसी हवाईने के बाद अंदर कुमेश तब तक नहीं कर सकेंगे जब तक अमेरिका की सरकार आपको पर्मिशन ना दे और वो पर्मिशन लेटर का नाम होता है वीजा तो अगर आपके पास अमेरिका की सरकार का दिया हुआ वीजा है तो आप अमेरिका के हमाई एक देसे उनके शहर में जा सकते हैं अगर वीजा नहीं है तो वापस आना पुड़ेगा अब आप समझ लेजिए इस स्पेशल एकॉनोमिक जोन में जाने के लिए आपको वीजा लगेगा वो कमपनी वीजा बनाएगी आपको देगी अगर आपको वीजा है तो आप उसमें अंदर घुश सकते हैं नहीं है तो बाहर ही रहिए माने कमपनी उस जमीन की मालिक है एक राजा की तरह से अपने ही देश में रहते हुए अपने ही देश की किसी जमीन पर जाने के लिए वीजा चाहिए दूसरा उसका स्पेशल एकॉनोमिक जोन का महतुपूर अर्थ है कि आप अगर उस special economic zone की दीवार के अंदर जाए तो माना जाएगा कि आप दूसरे देश में गए क्योंकि वो company जिस देश से आई है वो milkyat उसी देश की मानी जाएगा company जिस देश से आई है milkyat उस देश की मानी जाएगा तो आप अगर उसमें अंदर गए है तो आप दूसरे देश में गए हैं, माल लीजे, दसुआ से कोई सामान लेकर आप Special Economic Zone में बेचने के लिए जाएंगे, तो वो एक्सपोर्ट होगा। एक्सपोर्ट एक शब्न इस्तेमाल होता है, जब भारत का माल दूसरे देश में बेचा जाएंगे। लेकिन Special Economic Zone में जो माल आप बेचेंगे, उसको सरकार बोलेगी, आपने एक्सपोर्ट किया। और Special Economic Zone से आप कुछ खरी देंगे, तो वो इंपोर्ट होगा। आयाक होगा। और सबसे महत्व की बार, कि Special Economic Zone जो दस्वा की जमीन पर बना है, अगर वहा कोई दुरखटना हो गई, माल लीजे किसी ने किसी का मरडर कर दिया, तो दस्वा की पुलिस उस Special Economic Zone में प्रविच नहीं कर सकेगी। उनकी अपनी पुलिस होगी, जो उस माम लेकी दिग्रादी करेगी। अगर कंपनी के मालिक दस्वा की पुलिस को निवेदन करें, एप्लिकेशन दें, तब दस्वा की पुलिस उसमें एक्टर करेगी। अंधिता एक मरड़र हो जाए या वहाँ सो मरडर हो जाए दस्वा की पुलिस अतर नहीं जा सके मैंने दुनिया में कुछ देशों में प्रवास किया है और इस पैशल एकॉनोमिक जोन मैंने देखे हैं भारत में 300 इस्पैशल इकॉनोमिक जोन बन रहे हैं सौ इस्पेशल इकानोमिक जोन का ये देशों में पहले बन चुके मैंने मेरी आखों से दो तीन देशों में देखा है एक मैंने फिलिपीन्स में देखा एक थाइलेंड में देखा और एक इंटोनेशिया में देखा इन तीनों देशों में पहले से इस्पेशल इकानोमिक जो लोगायां दिना है जब उनका मंद भर जा यृट्त प्लस औफीसर से मैं पूझा आपकी आखों के सामने आपके देशक्य माताओं गहनों की इज़त रुखती है और अमेरिका के सैनिमून से बलादकार करते है आप कुछ करते क्यों नहीं तो थाइलेंड के पुलिस आफीसर ने मुझे कहा जो वहाँ का डेंटल डेंटल था कि हमारे पास अधिकार नहीं है इस स्पेशल एकॉनमिक जोन में हाइलेंड का कानून नहीं चलता यहां पर अमेरिका का कानून चलता है और अमेरिका में दूसरी जार्ट की किसी महिला से बलादकार किया जाए तो उसकी सजा जादा नहीं है अगर गोरी महिला से बलादकार हो तो उसकी सजा जाता है, फिलिम्पीन्स में मैंने देखा हूँ मनीला में, मनीला में इसी तरह का एक special economic zone बढ़ा हुआ है, आज से लगवक साथ साल पहले में फिलिम्पीन्स गया था मनीला, तो वहां में देख रहा है था कि उस समय हंगामा मचा हुआ था संसद में, कायद पुलिस को देख होती है, पुलिस कुछ नहीं कर पाती, क्योंकि पुलिस कहती है, अंतर जाने का अधिकार नहीं, किसी को अरेस्ट करने का अधिकार नहीं, तो मामला वहां के राश्ट्रोपती के सामने था, और राश्ट्रोपती की हालत ये थी, कि वहां अमेरिका से बिंती कर रहे थे वहां के राश्रुपती कि प्लीज आप अपने सेलिकों को और पुलिस वालों को समझाईए हमारी माताओं मेहनों की इज़त से ख्रीवाड ना करें मुझे लगा इससे बड़ी गुलामी क्या हो सकती है कि मनीला की जमीन पर बना हुआ अपने माताओं मेहनों की रक्षा नहीं कर सकता और यही एक्जेक्टली मैं इंडोनेशिया में देखा जकारता के पास ऐसा ही एक पर यह स्पैशल एकॉनमिक जोन बना हुआ है मुझे बहुत डर लगता है कि ऐसे स्पैशल एकॉनमिक जोन 300 भारत में बढ़ने जा रहे हैं और बड़ी-बड़ी अमेरिकीन कमपनिया ए। उंञे उन जमीनों को खरीद रहे है passenger चारण क्या है एक तो सरकार में कानून बदल जिया पहले आप जानते हमारे देश में कानून था Land Stealing Act Land Stealing Act का आप सब जानते उसमें कानून ये था कि शहर के अंदर एक सीमा से जादा जमीन कोई भी नहीं खरीद सकता और विदेशी आकर तो भारत की जमीन बिल्कुल नहीं खरीद सकता विदेशियों को जमीन चाहिए तो लीस पर मिल सकती थी खरीद नहीं सकता था सरकार ने वो Land Stealing Act बदल दिया अब Land Stealing Act बदलने के बाद जो नया कानून आ गया है उसमें कोई भी अमरीकी कंपणी चाहे कितनी भी हजार एकर जमीन खरीद सकती है अब उनके लिए जमीन खरीदना बहुत सस्ता सोधा है कैसे? वो एक डॉलर लेके आते हैं तो यहां 45 रुपया हो जाता है क्योंकि हमारा एक्षेंज गड़बडाया हुआ है एक जमाना था जब भारत आजाद हुआ था तब एक रुपया और एक डॉलर था अब भारत की सरकार ने अमरीका के दबाव में आकर एक नीती चलाई हुई है इस देश में जिसका नाम वो कहते हैं उदारी करण वैश्वी करण मैं कहता हूँ वो अमरीकी करण ना उदारी करण है ना वैश्वी करण है वो अमरीकी करण है ग्लोबलाइजेशन लिबरलाइजेशन तो नाम है बास्तब में वो अमेरिकनाइजेशन है उस नीती के चलते सरकार ने क्या किया है पिछले 17 वर्षों में रुपय का भाव बहुत बुरी तरह से गिरा दिया औ आप में से कई बुजर्व यहां बैठे हैं आपको याद होगा सन 1991 में एक डॉलर में साथ रुपय अस्ती पैसे नाइंटीवन अब 2007 में एक डॉलर में 35 रुपय हैं तो अमेरिका की कोई कंपनी एक डॉलर लेके आती है यहां वो 45 रुपया हो जाता है मतलब यहां की जमीन अमेरिका की तुलना में उनको 45 गुनी सस्ती मिल जाती है वो हजार डॉलर लाएंगे तो 45 रुपया हो गया जितना लाएंगे वो अपने आप 45 गुना हो गया तो यहां की जमीन उनको 45 गुनी सस्ती मिल गई अमेरिका में जितनी जमीन वो डॉलर में खरीदेंगे उतनी ही जमीन यहां उनको 45 गुनी जादा उतने ही डॉलर में मिल जाती है तो रुपय और डॉलर का एक्शिंग रेट खराब दूने के कारण यहां की जमीन बहुत सस्ते भाव में उनको मिल जाती है सरकार में लेंड सीलिंग एक बदल दिया है तो अंधा धुन्द जमीने खरीदे के लिए उनके लिए रास्ता कुल गया पिछले तीन परशों में मैं भारत सरकार के द्वारा अमरीखी और विदेशी कंपनियों को बेजी गई जमीन के रिकॉर्ड्स एक एक करके कटे कर रहा ह हैं कि लगबग सरकार में 25 लाक एकड़ जमीन पेच दिया है कि दिया है पचास में स्क्राइब हमारा एक मुगत्मा महरश हाई कोर्ट में हैं पूना के पास एक गाओं है तले गाओं वहां पर अमेरिका की एक कंपनी है जिसका नाम है जर्णल मोटर्स उसने जमीन खरीदी किसानों से और किसानों से जमीन खरीदी गई आपको सुनकर खाज़ुगा एक फिट लगवी और एक चाड़ी जमीन एक उर्पए 15 पैसे एक स्वेर फिट एक उर्पए 15 पैसे ऐसी उन्हों ने वहां पर पांच हजार है जमीन खरी दिया एक हैक्टेयर में 5 एकड़ होता है अब उस जमीन को उन्होंने प्लॉट करके बेचना शुरू किया है तो उसका भाव है सत्रे हजार रुपए स्क्वेर फिट वहीं जमीन आप पूछेंगे जी इतनी महिंगी कौन खरीद रहा है तो जो अमेरिकन कंपनी है जड़न मोटर्स उसने अपने ही देश की कंपनियो को बेचना शुरू किया है इसके खिलाफ हमने कोर्ट में पिटीशन किया है कि यह जबीन सरकार में किसानों से चीट कर जर्णल मोटर्स को बेचा यह बोलकर कि इस पर जनता के हित का कोई काम किया जाएगा और अमेरिकन कंपनी आकर इसको प्लॉटिंग करके बेच रही है इसमें कौन सी चनता का हित हो रहा है भारत की या अमेरिका की तो अदालत ने उस पर अभी सुनवाई शुरू किये इस पर नहीं दिया है फैसला कवाई का मालूम नहीं है लेकिन ऐसा हिंदुस्तान के सभी राज्यों में हो रहा है इस्पैशल एकॉनमिक जोन बनाने के नाम पर किसानों से जमीने सस्ती कीमत पर चीन लेना फिर उनको बहगी कीमत पर बेचना इस्पैशल एकॉनमिक जोन में अमेरिका की कंपनियों के बनाई हुए नियम काईदे कानूनों को चलाना भारत का कानून नहीं मानना कुछ कंप साथ सब गया वो हें भारत का कानुन ना माले भारत की नियम से ना चले भारत की संस्क्रती हैं अटो यहाद आ रहा है पुराना जमाना दर्लबा हवारत नियुद करता है में जैसे आजिस देश में मनमोहन सिन की सरकार चल रही है चार सो साल पहले इस देश में जहांगीर की सरकार चल दी जहांगीर इस देश का प्राहिम मिनिस्टर था एक अंग्रेजि इस देश कमपुनी ने आकर उससे जमीन करीदा थे चल फेचित जहांगीर ने वो जमीन इस देश कर गया शूरत के शहर की थोड़ी सी जमीन बचल देश में प्र पूरा सूरत शहांगीर और एक शहर सूरत खरीदा फिर उसका पड़ोकी नवसारी खरीद लिया नवसारी एक शहर का नाम है गुज्रात ,ि थोड़े दिन के बाद एक तीसरा शहर खरीद लिया अनकलेश्व्र, पिर एक शहर खरीद लिया पड़ोधरा फिर एक शहर खरीद लिया एहमदवाद और पता चला 50 साल के अंदर पूरा गुजरात उन्हों है खरीद लिए और जिस जहांगीर ने थोड़ी सी जमीन पर इस्ट इंडिया कंपोणी को बुलाया था इस्ट इंडिया कंपोणी ने जहांगीर को ही सक्ता से बेदखल किया कुरसी से उतारा और इस्ट इंडिया कंपोणी उस कुरसी को पैठी ने बहुत विनम्रता पूरवक यह कहना है कि जो गलती 400 साल पहले जहांगीर ने की थी वही गलती 2007 में डॉक्टर मनमोहन सिंग कर रहे हैं वही गलती से जहांगीर ने अंग्रेज को जमीन में जिυχी इन मतमोहन सिंग अंपरी की कमपनिों को जमीन वेच कोड़ी वह जमीन जा रहे हैं और सिर्फशी नहीं नहीं पेच रहे हैं बहुत कुछ बेच रहे है हैं इस अ पर पिछली बार आया था इन स्जhy आटे में थे आइस ठोड़ी से संकेत ऐसं आशन से र वित्यमंत्री के रूप में और अप्रधानमंत्री के रूप में इन्हों ने ये योजना लाई उदारी करण वेश्वी करण ग्लोबलाइजेशन लिब्रलाइजेशन मुझे पिछले साल जुलाई ये महिने में डॉक्टर मन्मोहन सिंग के साथ तीन घंटे बात करने का मौका मैं सेवा ग्राम नाम के चोटे से गाउं में रहता हूं महाराश्रम में इपलदा चले यह गाउं महात्मा गांधी का मारा गांदी दिने वहां एक आश्रम बनाया हुआ है, मैं उसी आश्रम में रहता हूं, डॉक्टर मन्मोहन सिंग पिछले साल महां आये थे तीन गंटे रुके आये क्यों थे हम जिस गाओं में रहते हैं उसके आसपास के गाओं में पिछले साल 56,000 किसानों ने आख मत्या किया तो संसर्प में हंगावा हो गया तो मत्माण सिंग को जवाब देना भरी पुड़ रहा था इसलिए वो गाओं में आए थे देखने के लिए क्यों हो सबस्क्राइब देखने का समय मिला तो मैंने उनसे वार्ता लाप किया उसमें सबसे पहला सवाल मैंने उनसे पूछा था कि आप बहुत बड़े अर्थिशास्त्री हैं सारा देश ऐसा जानता है और अंग्रेजी मीडिया आपको बहुत जादा मानता है कि आप बहुत बड़े अर्थशास्ति मेरे समझ में ये अर्थशास्त आपका नहीं आता कि आपने भारत के रुपए का दाम गिराया और डॉलर का दाम बढ़ाया आप जब इस देश में विंतिमंत्री बने तो 33 प्रतिशत रुपए का दाम आपने गिराया एक ही दिन फिर द 30 रुपए देकर डॉलर मिलना है तो आपने ये क्यों किया कोई भी साधारण से साधारण अर्थशास्त्री यह नहीं करता कि अपने देश की करेंसी का भाव गिराये और दूसरे देश की करेंसी का भाव बढ़ाये इससे तो बहुत बढ़ा नुक्सान है उन्होंने पूच अमेरिका को लोहा बेचती थी कच्चा लोहा आयरन और तो उसका भाव था साथ रुपए किलो के कीलो कि तो आयरें ओर हम अमरीका को बेचते थे साथ रुपए में अब डॉक्टर मन मौहन सींग ने रुपए का भाव गिराके डॉलर का भाव बढ़ा दि रहे हैं पंद्रे पैसे किलो में हमारे देश का बेश कीमती कच्चा लोहा अमेरिका को बेचा जा रहा है 15 पैसे किलो में 1991 में दिखता था 7 रुपए किलो में इसका मतलब हर 1 किलो लोहे पर 6 रुपए 85 पैसे का नुकसान हो रहा है मैंने उन से कहा कि अगर 2 करोड पर लोहा हम हर साल बेचें तो 13,000 करोड रुपए का हर साल नुकसान हो रहा है उस दिन से जिस दिन से आप विच्चे मंत्री बज़े इस देश के और 15 साल का अगरी नुकसान जोन लिया जाए तो यह लगोहन देड़ लाख करोड रुपए से उपर पैटा और देड़ लाख करोड रुपए की रखम इतनी बड़ी रखम है कि इससे अगर सोना घड़ी प्लिया जाए तो पंजाब के बारे हजाग गाउं के एक सड़क सोने से बहुत तो मैंने का हमने यह क्यों किया को क्या कर्चा मुझे अब कर दी का carry कर्श देने वालों की शर्त है पिर युपाइख का भाव गिराओ तो हमने भाव गिराया, तो मैंने का इसमें देश भक्ती क्या है, कर्ज देने वालों ने आपको कहा कि भारत के रुपई की कीमत गिरा दो, आपने गिरा दी तो इसमें देश भक्ती क्या है, देश भक्ती तो तब होती, जब कर्ज देने वाले कहते के रुपई की कीमत और आप केजतें कि मैं देश का नागरिक हूं मैंने भारत माता का दूप पिया है भारत माता को पैसे का नुपसाट नहीं होने दूप तब सचिनी मिलती है 20 रुपए कि एन्धर आपको फिर ऑफारे चीिन खरी तो हमेरको बीजी जाती है तो उसका भाव होता है पचास पैसे किलो विद रेस्पेक्ट टू डॉलर डॉलर के साथ जब हम कैलकुलेशन को आप पंजाब में रहते हैं बास्मती चावल खाते हैं कम से कम आप एक किलो बास्मती चावल खाएंगे 46 रुपए किलो 40-45 रुपए किलो आपको मालू में यही चावल भारत सरकार अमेरिका को बेचती है 11 रुपए किलो यही चावल आपको मिलता 46 रुपए किलो आप यहां रहते हैं पंजाब में डाल खाते हैं उड़त की डाल खाएंगे 60-70 रुपए किलो मिलेगी यही दाल अमेरिका को एक्सपोर्ट होती है दो रुपई के लोग विद रेस्टेक्ट टु डॉलर आप कोई वी चीज का भाव हिसाब मिकालें उसको 45 गुना सस्ता कर दीजें इतना सस्ता अमेरिका को चला जाता है सब हमारा मासमती चावल हमारी लाले हमारा काजू किश्मेश मुनक्पा मखाने अच्छी अच्छी चीज भारत की अमेरिका जाती है 45 गुनी सस्ती और हम को मिलती है 45 गुनी महंगी तो मैंने उनसे कहा अर्दुशास्त्री हैं देश के लोगों को तो महंगाई का सामना करना तो मैं क्या मानूं आप भारत के प्रधान मंत्री हैं या अमेरिका थोड़ा उनको तम तम हाट आई मैंने का अच्छा है आप थोड़ा गुस्सा करें मुझे पता तो चलिए लेकिन उन्होंने फिर वही उत्तर दिया हम क्या करें हमने अंतर राश्विये समझोते किये हैं डेड तरार किया है डव टी उंऴ तिया है तो मैंने का भारत के किसान और बस्दूर ये नहीं समझते कि आप ममेरिका से क्या समझोता किया है वो तो ये समнозते हैं कि आपने जब से इस देश में पर समाना है मेहेगाई को भॉषब पड़ा दिया है उनको यह नहीं मालू कि आप में रुपए की कीमत गिराके डॉलर की कीमत बढ़ाके यह सारा केल किया है अ महतंता क्या हैं और मेंगारी हम देल रहें हैं कि अधिया को बेशें हैं सब्सक्राइब को एक्सपोर्ट करते हैं योरोप को एक्सपोर्ट करते हैं अंदराश्य बाजार में उसकी वास्तवी कीमत हैं पच्छीस लाख करोड़ रूपए जिसको हम बेच रहें पचास हजार करोड क्योंकि रुपई की कीवत कम है डॉलर की कीवत जादा तबंत में वो थोड़े से परेशान हुए और कहले लगे मिस्टर राजीम दिक्षित आप इतने सवाल पूछते हैं अच्छा है कि आप संसत में आ जाईए मेरी कुर्सी पर बैट जाएए तो आपको भी यही करना पड़ेगा तो मैंने का मास कीजिए अगर मुझे यह करना पड़ेगा तो इससे अच्छा है पहले कि मैं स्टीफा दे दूगा और देश की जनता को कहूँगा कि मुझसे यह नहीं होता आप स्टीफा भी नहीं दे रहे हैं देश की जनता को यह भी नहीं बता रही कि कितने बड़े खड़े में आपसे उनको डाल दिया है और इस बार का जब चुना हुआ तो मैंने कॉंग्रेस के नेताओं को बताया कि आपने जितनी मेहनत करके कॉंग्रेस को रिवाइब किया और हमारे भारत के लोग भोले भाले सीधे साधे समझते नहीं कि ग्लोबलाइजेशन लिबरलाइजेशन नहीं है यह अमेरिकनाइजेशन और मेरे जैसे लोग जिनको थोड़ा यह सब समस्ता है वह अपने स्वार्थों में इतने डूबे हुए हैं कि अपना घर परिवार करकेट का मैच इसके आगे उन्हें कुछ दिखता है कि मेरे जैसे बहुत अर्तुशास्त्री हैं जिनको यह सब समस्ता है मैं उनसे कहता हूं कि भाई आपने घर बार छोड़के गाउं गाउं जाओ लोगों को समझाओ कि यह देश में उदारी करण नहीं गुलामी करण हो तो कहते हैं यार कहां जाएंगे बस में धक्के खाने पड़ेंगे ट्रेंट में चलना पड़ेगा बिना रिजर्वेशन चलना पड़ेगा बिना यसी के सोना पड़ेगा शरीर को आदक खराब लग गई है सुमिधाय बहुत चाहिए वहां गाउं में क्या मिलेगा कभी रो हमारे देश के वरतमान प्रधान मंत्री मत्मौन सिंग ने अमेरिका से एक एग्रिमेंट किया है अमेरिका की युनिवर्सिटीज और कॉलेजिज अब भारत में खुलेगे तो आपको ऐसा लगेगा कि सिख्षा का इस्तर बहुत मूचा हो जाएगा मैं आपको विनम्बर का फूर्वक बता ने आया कि अमेरिका की युनिवर्सिटीज में सिख्षा का इस्तर क्या है आप यहां बैठे हैं आपको अंदाजा नहीं है कि यहां के आठवी और नौवी कशा के विद्यार थी मेरी बात को आप बिलकुल ध्यान से सुनिएगा दसुआ में पढ़ने वाला आठवी और नौवी कशा का विद्यार थी अमेरिका के किसी पोस्ट ग्रेजुएट से ज्यादा आईक्यू वाला है आप दसुआ के किसी विद्यार्थी को पूछ लो भारत के राश्ट्रोपती कौन है वो बना देगा डॉक्तर अब्दूरिक अलाम अमेरिका की किसी यूनिवर्सिटी में आप चले जाओ बड़ी से बड़ी यूनिवर्सिटी में चले जाओ और किसी पीएच्डी स्कॉलर् अबरिकां प्रेसिडेंट को यहां का यहां का साथ में आटमी का विद्यार्थी जो बताते वहां का पोस्ट ग्रेजुएट MS किया हुआ लड़का ना पता पाए इतनी रदी और इतनी थर्ड क्लास पढ़ाई है अमेरिका की इनिवर्सिटी और आप जानते हैं कि नंबर्स तो होते नहीं है सब पास हो जाते ग्रेडी सिस्टम है और वहां तो फेल से फेल भी पास हो जाते हैं अगर आपके पास थोड़ा देने के लिए पैसा है तो कोई भी डिग्री आप अमेरिका की इनिवर्सिटी से ले सकते हैं मेरे ऐसे बहुत सारे दोस्त जो मेरे साथ लड़के लड़कियां दस्वी ज्यार्वी में फेल हो गए यहां से चले गए अमेरिका से बड़ी बड़ी डिग्रियां लेके आगए किसी के पास M.S. की डिग्री है कोई M.D. करके आगया कोई कुछ करके आगया क्योंकि वहां की जो सिख्षा विवस्था है वहां युवर्सिटी में 15 साल से किसी भी अमेरिकन ने टॉप नहीं किया जो टॉपर्स हैं वो या तो इंदुस्तानी है या चाइनीज है या जैपेनीज है अमेरिकन से नहीं क्योंकि अमेरिका के विद्ध्यार्थियों में पढ़ने के प्रती कोई सिंसियर्टी नहीं एक बड़ी से बड़ी उनिवर्सिटी में चले जाई है क्लास्रूम में दो या तीन विद्ध्यार्थी दिखाई देंगे और टीचर अपना कुछ बगपकाता होगा वो अपने ट सेक अफ़ फन मजा करने के लिए पाद अमेरिका में जितने विद्ध्यार्थी स्कूल में नहीं है उससे ज्यादा जेलों में बन गए विद्ध्यार्थी जिनकी उमर 17, 18, 19, 20 साल जी है नुई-उर्क शहर में चले जाए नुई-उर्क शहर में हार्लेम नाम का एक एरिया ह में हार्लेम की तरफ अगर आप चले गए तो पुलिस का ऑफिसर वहाँ कड़ा है वह आपको खळगा भाई-साग सबसे जञादा है यहां तो जिनना वापस रोटेंगे सकी कोई पार्यटि नहीं नहीं है और हारले मेरिया में सबसे जादा मर्डर होते हैं और वो सबसे जादा मर्डर किये जाते हैं 15-17-18 साल के लड़की लड़कियों के बारे ये हाल है भारत में 10,000 लोगों पर एक पुलिस है 10,000 लोगों पर एक पुलिस है अमेरिका में 1,000 लोगों पर एक पुलिस है फिर भी दुनिया में एक मिनट में सबसे ज़्यादा मर्डर अमेरिका में होते है भारत में दस हजार लोगों पर एक पुलिस है अमेरिका में एक हजार लोगों पर एक पुलिस है फिर भी हर एक मिनट में सबसे ज़्यादा बलातकार होते हैं अमरीका और आप तो सुन के आश कि यहां जो गुरु शुष्षी की माननता और परंपरा है वह वहां कहीं भी दिखाई नहीं देती रोज ख़ई देती है कि मेरे समझ में एक बात कभी नहीं आई मैंने अमेरिका बहुत गहराई से देखा अच्छे से देखा आपने भी देखा अमेरिका की सटने सड़के पीट का दर्ड है गाड़िया जब चलती है न तो हिलता भी नहीं है पेट का पानी ऐसा लगता जिसे मचली तालाव में तेर रहे हैं इतनी चिकनाई भरी सड़कों पर गाड़िया चलती है जरक भी लगता नहीं है फिर पर समझ में नहीं आता कि दुनिया में सबसे थे इतने जबर जस्तु के उसी का सबसे ज्यादा पर एपचा्ट करोuine यविज राएड़्यश साथे हैं हमारे भारत में कोई बोले के जी मुझे स्कॉंडलाइटिस है तो समझ में आता है क्योंकि यहां तो सड़क ही नहीं है खड़ों में सड़क है कि सड़क में खड़े नहीं है खड़ों में से बीच सड़क जाते हैं मैं अभी आ रहा हूं ऐसी ही एक सड़क से सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें तो बिहार में वंगार में भारत के लोग पीट दर्थ की शिकायद करें तो मुझे समझ में आता है कि हाँ सब्सक्राइब कि मचली पानी पर फिसले ऐसी और वहां साड़े आठ करोड लोगों को स्टॉंडिन रहें यह चक्कर क्या है है कि इतना पड़ा लिखा देश डेमोकराइसी की मालिता वाला देश हर मिनट में सबसे ज्यादा बलातकार दुनिया में वहां हो यह चक्क्र क्या है कि हर मैं सबसे च्षेड कानी की घंटा अमेरिका में हो और is school colleges बलातकार के अड्ये बने और जो विद्यार्ती सकूल कॉलेज में होने पढ़ें जेल में पढ़ें types अर्य चक्राइए वह संस्कृत है कि हम संस्कृत हैं से रहाँ संस्कृत बच्चों बच्पन से बिलती हैं आगेली कोई पागशालि नहीं इंहीं को बच्पन से यह संस्कार में कि अमेरिका का जीवन आपने देखा ने भी देखा पति पत्नी दोनों को काम पर जाना पूरेगा काम न करें तो घर का खर्च नहीं चलता करोड़पती लोगों की संख्या अमेरिका में सिर्फ तीन प्रतिश्चर है पाकिसम मत्यवर्ग के क्रेश में कम से कम बारे घंटे वो बच्चा आया के पास रहेगा जिस समय उस बच्चे को मा की गर्मी चाहिए जिस समय उस बच्चे को मा का दूर्च चाहिए जिस समय उस बच्चे को मा की प्यार वरी थप तपाहत चाहिए उस समय वो आया के पास होगा जो डॉलर प्रति भंटे के हिसाब से उस बच्चे की रखवाली करता है ऐसे द्रश्य मैंने देखे हैं माता हैं जब काम पर निकलती है सबेरे तो बच्चे को गाडी की सीट पर बांदेती हैं विचारा चिल लाता है एक महिने का दो महिने का तीन महिने का बेल्ट की स्रीट से बना रहता और पहले कानून था कि आगे की तरफ बांद सकते हैं आप वो कानून बदल गया पीछे बांदना पड़ता गाड़ियों में जाक के देखो तो सारे सीशे बंद करके वो म्यूजिक सिस्टम चला देता कि कि बच्चे के रोने की आवाज बाहर में जाए अब रोता चिल आता सवेरे सवेरे मा के साथ क्रेश में जाता है माता जी उसे वहां छोड़ती है फिर दो घंटे की ड्राइव करके अपने काम पर पहुंचती है काम बारे गंटे करना पड़ता है बीच में थोड़ा लंच ब्रेक होता है अमेरिका में आजकर एक नया सिस्टम आगे हां बैठके काम नहीं कर सकते खड़े करना पुड़ता है तो खड़े-खड़े काम करती है आठ दस गंटे कमर तूट जाती है हाथ पर तूट जाते हैं फिर क्रैश में जाती है शाम को बच्छे को लेती है फिर घर पुराना दस दिन पुराना पंदर दिन पुराना उसी को खाओ और अपने पती देव के लिए निकाल के रखो क्योंकि रात में वो कब आएगा पता नहीं वो सोने चले जाती है साल सबेरे फिर चार बजे उठना फिर यही चक्कर की जिंदगी ऐसी अमेरिका में 20 करोड़ों क अब उनको संस्कार कैसे मिलेगा दादा दादी साथ रहते नहीं नाना नानी साथ रहते नहीं मामा मामी साथ रहते नहीं बुआ फूपा साथ रहते नहीं मोसा मोसी साथ रहते नहीं उनका परिवार मनें पती पत्नी और बच्छा वोई परिवार है हमारे परिवार मनें दा आमारेया तो भार्क में पता ही नहीं चलता कि कॉन बच्चा का बटा हो गया गरकार के लिए बटाओं के अध Fea निए अपनी बटा देख्सी केर दोर दोरक द्सक्रण स्कों और गयो मंश्या defend तो आप सीधे टेररिस्ट डिक्लेर किये जाएंगे और 15 साल की जेल में चले जाएंगे आप निए उस बच्चे को पकड़ कैसे लिया आप अपरहन करना है उसका अब आप अजालत में सिंट करते मर जाएए कि मैं अपरहन नहीं कर रहा हूं प्यार कर रहा हूं तो यह अधिक साल से बच्चा नहीं हो रहा है तो उठा लिया तो जिसकी माधी बच्चे की असली उसने देख लिया पुलिस इस्टेशन का रिपोर्ट हो गई दोनों पती पत्नी आईवीम की नौकरी छोड़कर अभी जेल में हैं 14 साल की जेल हुई है तीन साल अभी काटे है बारे साल अ कि यह है अमेरिका है हम लोग सब यहां बैठके सपना देखते और स्वर्ग है दुनिया का कि इतना बड़ा नरक है अगर देखना चाहें तो फुली आपों से दिखाए देता इससे बड़ा नरक कहीं होगा जहां महीने दो महीने के बच्चे को उसकी मां बैल्ट से सीट पर बांदे और क्रेश में जाके चोड़के आए महीनों महीनों उसको दिन में दूद पिलाने के लिए समय ना मिले तो यह बच्चे जब बड़े होंगे तो क्या होने वाला है पिता ने फ्रेम से कभी सिर्पे हाथ नहीं फेरा माने कभी फ्रेम से दूद नहीं पिलाया संसकार कि सबसे ज्यादा हैं और यह इतनी बढ़ गई पर पहुंच गई है और अमेरिका के समाज शास्त्री बोलते हैं और बट बड़़ा समय शास्त्री उसका नाव है सेमुल हंटिंग टंट वो कहता है कि अभी हम सिविलाइजेशन के अंत पर पहुच गए हैं मने सब्विता के अंत पर खड़े हैं आगे कुड़ी मारेंगे तो खड़े में चाहेंगे ऊपर से खड़े रहने का दबाव नहीं है ही खड़े नहीं ने हुआ यरु ता हमारी इंध में आ चुक्त सेमॊल लंटं कटन बोलता है जेफ नेभन बोलता है North Jones की बोलता है अमेरिका के साभे बड़े समझ शास्त्री अर्फ शास्त्री बोल रहे हैं कि अभी अवे अमेरीक कन संबिता खत्म होने के कड़ार पर खड़ी है क्योंकि अब इसके आगे बढ़ने के लिए इसके पास कुछ नहीं मुझे दुख हो रहा है कि जो अमेरिकन सब्धिता खुद खतम होने जा रही है उसके पीछे भारत की सरकार दोड़ लगा रही है सारी नकल अमेरिका से करके भारत में काईदे कानून पनाने का काम चलो है हमारे भारत का और अमेरिका का तासीर बिलकुल अदग है अगर हम भारत वासी नकल करेंगे अंधे बनकर तो उनके साथ हम भी खंडे में गिर जाएंगे आप बोलेंगे जी अमेरिकान सब्विता कैसे खत्म होने जा रही है बहुत सरल जानकारी देने आए आपको अगर आपके अमेरिका पे रिष्देदार है तो यह वहां कर है यह विए वारत में इस महालयक रफिशास्त्री हुए उनका नाम था चानक शांब के नेए संस्कृत में सूत्र एखा है दह्म सब्सक्राइख है कि अर्ध्यां गार्ष यूम्मा नहीं अर्ध्यासर्फषIM तो घर्मश के बीन में आर्ध्या और अर्ध्या?' और धर्म जिसका मजबूत है सब्विता उसी की मजबूत है अमेरिका की अर्थ वेवस्था इतनी कमजोर है इस समय कि थोड़ा सा धक्का मारो तो ताश के पत्ते की तरह से डह जाए अमेरिकन एकॉनोमी की यह आप बोलेंगे जी कैसे इस साल का जॉर्ज बुष ने जो 1.7 trillion dollar का deficit 1.7 trillion dollar trillion का माहनी होता है billions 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 billion अरवों का अरव एक trillion होता है तो एक दशम्लब सात trillion का मतलब है एक दशम्लब सात के आगे 60 में लगा दो इतना अरव डॉलर यह डेफिसिट है अब इस डेफिसिट को पूरा करने के लिए जॉर्ज मुश्कों पूजा गया क्या करोगे तो उनका हमारे बास दो ही रास्ते है या तो दुनिया के देशों को और लूटेंगे और या अपने यहां डॉलर च्छापके मार्केट में डालेंगे तो डॉलर च्छापके अगर वो मार्केट में डालेंगे इसका मतलब क्या है कमोडिटीज कम हो जाएंगी डॉलर बढ़ जाएंगे मार्केट में वस्तुमें कम हो जाएंगी डॉलर बढ़ जाएंगे मार्केट में अगर आप डॉलर प्रिंट करके डालेंगे तो अल्टीमेटली इंफलेशन बढ़ेगा। इंफलेशन बढ़ेगा, तो रेट आफ इंट्रेस्ट बढ़ेगा, और अमेरिका की एकॉनमी में अगर रेट ओफ इंट्रेस्ट डबल हो जाए, तो सब कॉल्प्स होता। अमेरिका चल ही तब तक रहा है जब तक उनका rate of interest साड़े चार 퍼सेंट से नीचे दो परसेंट दाइपरसेंट तीन परसेंट साड़े तीन परसेंट चार और मैकसीमुम साड़े चार साड़े चार परसेंट से उपर जैसे इंट्रेस्ट रेट गया पूरी अर्थ व्यवस्ता ध्वस्त हो जाएगा तो जॉर्ज बुश कह रहा या तो हम एक्स्ट्रा डॉलर छापेंगे तो इंट्रेस्ट रेट बढ़ाना पुड़ेगा और या तो दूसरों को लूटेंगे त इराक जैसा हमला करना पड़ेगा और इराक जैसा हमला अब अमेरिका खर पाए इसमें मुझे शक्त पैदा हो गया है क्योंकि एराक ही उनसे नहीं समझ रहा है चोसरा छोटा सा देश है इराक जिसकी कुल आवादी 2,5 करोड की है वो 27 करोड़ वाले अमेरिका से नहीं समझ इराक नहीं समझ रहा है एक वियत नाम नहीं समझा अमेरिका से दुनिया में 50 साल का इतिहास पड़ेंगे तो जहां भी अमेरिका ने हर तक शेप किया हर जगह बार कर वापस लोटना पड़ा मूं की खानी पड़ी तो कोई एक देश को आगे हमला करने की ताकत भी नहीं है तो तीन-चार साल में या तो economy collapse होगी या तो इंको दुनिया के सामने surrender करता हो एक हुआ है मुझे डर इस बात का है कि जब American economy collapse होगी तो भारत की प्रदान मंतरी ने जो अमेरिका के साथ हमारा gut जोड़ कर दिया है हमारा क्या हमारे share withाजर कोनों ने अमेरिका के शेयर बजार से जोड दिया है ग्लोबलाइजेशन के नाम पर अगर अमेरिका का शेयर मार्केट क्रेश करता है तो भारत में क्रेश करता है हमारे देश के कॉमोडिटीज मार्केट को अमेरिका के सक्ता बजार से जोड दिया है अमेरिका में गेमों पे सक्टा खिलता है तो भारत में गेमों का भाव बढ़ जाता है अमेरिका में दालों पे सक्टा लगे तो भारत में दालों का भाव बढ़ जाता है अमेरिका में सोने पे सक्टा खेला जाए तो यहां सोना मेंगा हो जाता है हमारे कॉमिटिटीज मार्केट को उनके सकता बजाब से जोड़ दिया तो हर चगे हमारा उनका लिंक कर दिया मनमान सिंग सरकार ने जब अमेरिका डूबेगा तो ये सब डूब जाएगा फिर भारत का क्या होगा वो चिंता कि अभी थोड़े दिन पहले अमेरिका के डूब ने की ही कुछ-कुछ सिंटम्स जो दिखाई दे रहे हैं उनमें से एक सिंटम है आप हैरान हो जाएंगे ये सुनकर मेरे पास मेरे लेप्टॉप में अभी साड़े चार सो डॉकुमेंट से ऐसे जो ये बताते हैं कि वर्ट्रेट सेंटर की दोनों टौबर जॉर्ज बुश बुश ने तोड़वाई गया को आतंकवादियों में नहीं तोड़े जॉर्ज बुश के आदेश पर टौबर तोड़े गया नौर्थ और साउट टौबर जो बर्ट्रेट सेंटर के तूटे 11 सितंबर 2001 को इन दोनों टौबर्स को जॉर्ज बुश के आदेश पर बं लगा क हैं आपको सबको याद है टौबर कैसे टूटे थे ऐसे करें एसी बैठें अगर हवाई जाज हिट करता है किसी टौबर में तो टौबर को लेफ्ट और राइट टूटना चाहिए या तो हवाईजाज आ रहा है जिस दिशा से उस दिशा में तूटके गिरना चाहिए या तो जिस दिशा में जा रहा है उधर तूटके गिरना चाहिए मैं विज्ञान का विद्यागती हूँ विग्ञान का सुत्र कहता है कि अगर हवाई जाज की गती बहुत थेज हो तो टौबर उसी तरफ तूटेगी जिदर से हवाई जहां जाया और अगर गती कम है तो टौबर उसके उल्टी दिशा में तूटेगी दोनों ही तरफ टौबर नहीं तूटी की वह ऐसे करके बैठते चाहिए और 110 मंजल की टावर वह तो अर्छ दशनबर चार सेकंड ही टूट गई टूटने का मतलग क्या है एक सेकंड में दस मनजल टूट गई एक सेकंड में दस मंजल टूट गई और वो मंजल टूट गई जिसको बनाने वाले इंजिनियर का कहना है कि अगर 5 हवाई जाज भी स्ट्राइक करें तो नहीं तूटे गए North तौवर और South तौवर को इतना Steel Fram बनाया गया था कि एक साथ 5 हवाई जाज भी टककर मारें तो नहीं तूटे और सामने गुप से आप सोचिए हवाईजाज अगर किसी बिल्डिंग को हिट करेगा तो उसमें आग लगेगी सबसे तक और वो आग कई दिनों तक जलेगी क्योंकि हवाईजाज का जो इनन होता है वो बहुत ज्यादा जोलंशील होता है तो नौर्थ और साउट और में आग लगनी चाहिए आठ दस दिन जलनी चाहिए लेकिन आग नहीं लगी बिल्कुल धूल की तरह से वो बैठता चला यह कैसे हुआ यह ऐसे हुआ कि डॉबर के अंदर 110 माले में 4-4 बं लगाए हुआ हर एक मंजिल तो एक मंदर बं के साथ उनको जोड दिया मंदर बं को 94 में मंजिल पर रख दिया और जब हवाई जहाज नजबीक आया तो हवाई जहाज और टावर के बीच में 500 मीटर का डिस्टन्स था उसी समय वो ट्रिगर दवा दिया और टावर ढहते हुए नीचे चला जहाज ने हिट भी नहीं किया उसके पहले कि उस जहाज को उड़ाने वाला जो पाइलट ऑफीसर पहले है उसका इंटर्व्यू मेरे लेप टॉप उसने इंटर्व्यू किया और वो कहता है कि 11 सितंबर 2001 को मैं द्रिल पर था ड्रिल मनें युद्ध अभ्यास वो युद्ध अभ्यास पर था तो अचानक से साड़े आठ बजे सुबह नो चे से नौ बजे तक उसका युद साड़े आठ बजे उसको एर ट्राफिक कंट्रोलर का सिगनल आया एटीसी सिगनल कि इमीडियाट अपने प्लेन को वर्ट रेट सेंटर के पास लेगे जो तो वो और फॉलो किया वर्ट रेट सेंटर के पास लेगा फिर उसको और आया कि बिलकुल नस्दीक लगा के पाइलट ऑफीसर कहता है कि कोई फिर उसको आमने पूछा कि जॉर्ज बुष बोते हैं कि चार हवाई जाज अपरण हुए थे उसने का एक भी जहाज अपरन नहीं हुआ तो कहां है वो सब तो उसने का खड़े हुए है वाशिंग अटन डीसी के हवाई एक ने पर देख हो तो उसने का कि हमको इंस्ट्रक्शन से कि अन्वांटेट हमारे नजदीक आए तो हम उसको हिट करके गिरा देते हैं अब अमेरिका की सरकार बोलती है कि हवाई अट्डे से जहाज अपरण किये गए दो गंटे तक वो चक्कर लगाते रहे और यह ड्रिल वाले हवाई जाज ने किसी को हिट नहीं किया यह हो सकता है वो कहता है कि हमारे जहाज की नजदीक अगर चुडिया भी आ जाए तो उसको हम हिट करके जिरा देते हैं जहाज तो पड़ी चीए तो अल्टिमेंटली उसको जब पूछा कि तुमको यह क्या लगता है कि यह सब नाटक किया उसने अमेरिका के इतिहास में सबसे मकार और जूटा आदमी है जो राश्रू का फिर सी एनन ने उस इंटर्वियू का दिखाए अमेरिकन पार्लेमेंट में हल्गा मां हो गया उस बिचारे पार्लेट प्रफीजर की नौकरी चली गई लेकिन आप मुक्स एंकल्क लेके अमरीका म साउं टॉबर जो थोड़े इनों है सबेरे साड़े आठ बजे शाम को साड़े चार बजे एक और टॉबर तोड़ा तीसरा उसका नाम था बिल्डिंग नंबर सेविन वो 47 मंजिल का था उसको अमेरिका की सरकार ने और देके तोड़वाया उसमें भी बं लगा के उसको ब् टूट गया शाम को साड़े चार बजे तो इसने का हां वो टूटने वाला था क्योंकि गवर्मेंट ऑफ अमेरिका ने मुझे ऐसा बोला कि इसको तोड़ना तो आपका तो बहुत नुक्सान हुआ तो लेरी सिल्वरिस्टीन कहता अपने इंट्रव्यू में मेरा कुछ नु तो उसको पूछा गया तुम चुप क्यों नहीं रहते उसमें का ज्यादा दिन चुप नहीं रह सकता एक न एक दिन तो यह सच बता नहीं पोड़ा अब लेरी सिल्वरिस्टीन के सामने जब जॉर्ज बुश को खड़ा किया गया तो जॉर्ज बुश की हवा खराब अब इसका जवाब देते हैं जॉर्ज बुश एक ही वाकि बोलता था आई डू नौट लौग ऑडू और सिल्वरिस्टीन कहता है यस ही औली नोस ही अकेला जानता है कि और सच क्या था सच यह है के टावर दोनो तोड़े 11 सितंबर को और 6 सितंबर को उनको बेच दिया तो अमेरिका की सरकार में सुदी अरब के एक शेख सूदी अरब के शेख ने दोनों टॉवर का भीमा करा लिया जापान की कंपणी से को मर गया इसमें शापाद के जापा था क्योंकि वीमा था 150 रफ टोटे तो जापान की कंपणी को भीमे का पैसा देना पड़ा एक सो पचास अब डॉलर उनका चला गया ऐसे ही जापान को अमेरिका ने पहले पीटा था नाइंटीन फॉटिफाइव में दो एटम बंदी राते अब पीट दिया यह बीवा करा कि अमेरिका का एक डॉलर भी खर्च नहीं हुआ और फिर आप बोलें जी उसमें आदमी मरें तीन हजार लोग मरें उनकी लिस्ट है उस लिस्ट को जब क्रॉस वेरिफाई किया गया तो हो पता चला कि वो सबके सब्तीन हजार लोग रिकंज से उसमें एन में हिकषा ऑं पाकिस्ताने वरें बंगन देशी लोग में मॉफानेंच के हम करें सब्सकार ने निलगा कर अशुब ने आपाता हूं हिसाब क्या अगर heureका अगर अमेरिकन मरता तो उसका मौतसा रिख गुना ज्याधा और नॉना मेरिकन इसलिए कम देना प्रेंग क्योंकि नॉन अमेरिकन सिटीजन नहीं होते तो अमेरिकन्स मरे क्यों नहीं इस दुर गटना में तो पता चला कि अमेरिकन्स लोगों को 11 सितंबर 2001 को छुट्टी पर देशने नहीं आना आ जा और जो अमेरिकन्स छुट्टी पर थे उस दिन वो नीचे घूम रहे थे वर्ट्रेज सेंटर के आसपास तो उन्होंने टॉबर को कि उते हुए देखा ऐसे 19 लोगों के मेरे पास इंटर्विव हैं वो बोलते हैं कि हमने टॉबर में प्लेन हिट होते हुए नहीं देखा हमने बंबलास्ट की आवास सुनी और टॉबर ऐसे डहता तो आप बोलेंगे श्रीया सब अमेरिकाने क्यों किया लूटने के लिए अफगानिस्तान को कैसे लूटने के लिए अफगानिस्तान एश्या में अभी पहला और अकेला एसा देश है जहां इस समय सबसे ज्यादा गैस नाचूरल गैस कि अफगानिस्तान गभाफ नवाट गया वह समवह समघाउनि सभाइरो कंड के हम उसमारी के लिए इनके देश में हमला करके पप्जाद करें। माने जो देश अपने जिन्दा रहने के लिए इतना बड़ा जूट बोल रहा है। आप समझ लो उसकी नीव कितनी कमजोर हो चुकी है। मैं मानता हूँ भारत उससे बहुत वहतर स्थिती में है कि भारत को दुनिया से ऐसा जूटनी बोलना पड़ता जिन्दा रहने के लिए। अमेरिका की सरकार को अपना देश जिन्दा रखने के लिए इतना बड़ा जूट बोलना पड़ता है। को चुनाओ वहार गया पुनी तरह से पहली बार अमेरिका की संसत के इतिहास में जॉट बुश की पार्टी माइनॉरेटी में आई है। रेपुबिकन पार्टी को सबसे कम सीधे हैं अभी अमेरिका में दो साल के बार जॉर्ज बुश भी चला जाने वाला है अब जॉर्ज बुश ने पहली बार स्विकार किया है कि मैंने कुछ गलती की और उस गलती का खामे आजा उसने फोड़ दिया डेविड रंस फिल्ड के स पर जो उसका डिफेंस मिनिस्टर था वो कहता है यह सारी योजना रंस फिल्ड में बनाएं रंस फिल्ड अभी निकल गया वो कहता है कि मैं अकेला नहीं था जॉर्ज भुश भी शाविड ने उसकी पॉल खोलना शुरू किया है और रंस फिल्ड ने यह स्टेट्मेंट दि नहीं जानेंगे तो आश्यर हो सकता है और नहीं जानेंगे तो आको सब्सक्रूण कि इताओ क्विडेज की पॉल जॉर्ज पूल इस कमपोनी के जो Chief Executive Officer है इस समय वो जॉर्ज बुश की अम्मा है जिसका नाम है बार्बरा बुश बार्बरा बुश मनें जोर्ज सीनियर बुश की पतनी और आज का जोर्ज बुश इसकी मा बार्बरा बुश की लिखी हुई एक किताब मेरे हाथ में आई है जिसमें उसने सब कहानी खोल के बताई है कि 1901 वैसे ओसामा बिल नादे और जोर्ज बुश दोनों बिस्निस लेके और उतरते हैं रिंग में अखारे में तो ते कर लेते तु मुझे पटक मारना फिर ना तुझको पटक मारूंगा पप्लिक ताली बजाएगी हम दोनों का काम हो जाएगा पैसे तुझे भी मिलेंगे पैसे मुझे भी मिलेंगे कुछ दी रढ़ने के लिए लेकिन में खाने दोनों का साथ में धंड़ा है। और 1991 से खिड़ाय। दोनों सात में करते हैं। बुष और लादें। और इंकी कमपनी का नाम है। यूनबो लादें। जिसमें 51% supply भुष का 49% है लादें। लादिन का जो छोटा भाई है ना ये तो बिल लादिन है एक अल लादिन है लादिन के नौ भाई उन में से उससे छोटा अल लादिन 11 सितंबर 2001 को जॉर्ज बुश के साथ लंच पर था तीम गंटे जिस दिन ये कौबर टूटते का नाट है माने मैं आपसे बिनमरता पूर्वत ये कहने रहाया कि अमेरिका कोई आतंगवाद के खिलाफ लड़ाई नहीं लड़ रहा है अमेरिका अपने देश के स्वार्थ की पूर्थी के लिए सारा ठेल खेंग रहा है असली आतंगवादि आप जानते कि आप पाकिस्तान में है और असली आतंगवादियों का घण पाकिस्तान है अमेरिका को भी मान कि अमेरिका के द hantonकम साथ अमेरिका वह नहीं कर रहा है जो इराग के साथ किया जो अफ्विए पाकिस्तान के सांगे इराय हत्यार नहीं मिला फिर उसको तहुँ तकर तिया पाकिस्तान में तो न्हिक्य erl करना फिता है पाकिस्तान के राजनीति का जो भी परढ़ आवहाँ काम करती एंक हो कि देश्षे भाषत को कमज़ौ कर भारत को कम्ज़ौ कर दों पर अगया बंगलादेश बन वाया तब से पाकिस्तां के निल्म यह ऊप्लेट्राइन बारत को ब्हुत का क culinary नanka के Show Folk करें एक और उनको पैसा अमेरिका से आता है अमेरिका सबसे बड़ा डोनर देश है पाकिस्तान के लिए और खुद परवेश मुशर्फ कहता है कि जितना पैसा मैंने अमेरिका से लिया है उतना तो पिछले 50 साल कोई पाकिस्तानी प्रदान मंत्री ले नहीं पाया तो ये खेल हमें समझना चाहिए खेल है पाकिस्तान को प्यादे की तरह से आगे रखो और भारत पे बंदूब चलाओ ये खेल अमेरिका खेल रहा है और अमेरिका को भारत का एक राज्जी चाहिए इसका नाम है जम्मू काश्मीर और अमेरिका उसमें सहनिक अड़ा बनाना चाहता है इसके लिए पाकिस्तान को सामने रखके जम्मू कश्मीर लेना चाहिए अमेरिका की जो भविश्य में हो सकने वाली राश्ट्रपती वुट भी प्रसिडेंट हिलेरी क्लिंटन अभी थोड़े दिन पहले भारत आए और हम और उसमें एक ऐसा सवाल पूछ लिया जो गलती से वो सच बोल गए गलती से कभी-कभी आद्मी जो है ना गलती से सच बोल गया तक हिलेरी क्लेंटन को पूछ लिया कि अमेरिका की सरकार ने पिछले 50 साल में जम्मू कश्मीर के मुद्दे पर हमेशा युनाइटेट नेश नेशन में भारत का विरोथ किया है पाकिस्तान को सपोर्ट किया क्यों आप जानते हैं 1952 रिपन से जम्मू कश्मीर का मुद्दा युनाइटेट नेशन में और हमारे देश के प्रतम प्रधान कुंत्री पंडित जवारला नहरू की मूर्गता के कारण वहां है वरना वो से नहीं वहां तक थे नहरूजी ने फाल्गू का इंटरनेशनलिजम दिखाने के लिए इस मामले में पहले युद्द बंद कर आया फिर उसके बाद युनाइटेड नेशन में ले गए उसी दिन से अमेरिका ने पकड़के रख लिया उस मुद्देवों तो अमेरिका 50 साल से युनाइटेड नेशन में भारत के विरोध में और पाकिस्तान के सपोर्ट में बीटो करता रहा तो हिलरी क्लिंटर को यह सवाल पूछा प्रभू चाहला ने आखिर आपको जमू कश्मीर में क्या इंटरस्ट है आप क्यों पाकिस्तान को सपोर्ट करते हैं युनाइटेड नेशन में और भारत के खिलाब बीटो नायते हैं एक तरफ कहते हमें भारत से संबंद अच्छे बनाने हैं दोस्ती बढ़ानी है दूसरी जब जमू कश्मीर का मुद्दा आता युनाइटेड ने तो आप अमेर 1989 तो पूछ लिया उससे कि प्रस्ताव का नंबर तब तक उसको समझ में आ गया कि कोई दल्ती हो गई है तब तक लेरी क्लिंडन को पता नहीं उसने क्या वोग दिया फिर उसने का सौरी सौरी आम बेरी सौरी वामले में मुझे कुछ मालूम नहीं है मैंने सिर्फ कानों कान अमेरिकन पार्लेमेंट में जिसमें जम्मू कश्मीर में अमेरिका के सैनिक पहुंचे उसका अड़ा बनना चाहिए विचारे अपने हिंतुस्तानी जो वहां रहते हैं भेहनत करकर आके उन्होंने ला दिया तो प्रस्ताव संख्या है 657 1989 अमेरिकन पार्लेमेंट में चुनन का कि वह बहुत महत्वपूर जगे है अगर हमारा से निकटा जम्मू कश्मीर में बनता है तो हम चीन में भी कंट्रोल करेंगे पाकिस्तान हमारे कंट्रोल में रहेगा भारत भी कंट्रोल तो जम्मू कश्मीर की लड़ाई पाकिस्तान नहीं लड़ा है अमरीका कि ऑफोज़ों कष्मीर भारत से लग कर दो यह बात बोलने वाले जम्रों कश्मीर के लेताओं को अमेरिका का धन और अमेरिका की सुरक्षा दोनों मिल रहे हैं कि आपको मालूम है यासीन मलिक यासीन मलिक का जितना इंटर्व्यू हिंदुस्तान में आता है उससे ज्ञादा अमेरिका में छमता है इस यासीन मलिक ओशरीघ्नगर की किसे गाओं जुकाम हो जाए तो वश हमें पोस्ट की नईवस बंजा ढूरा बॉश हम्गा नुजटे। भारत का राश्टाइब्टिक्स अमेरिका के दोरे पे जा लॉष कौन्त की खबर नहीं च Dooš पर्मुक में किसी गाओं में जुकाम हो गया सर्दी हो गई बुखार आ गया या पुलिस ने सिक्योरिटी में कुछ लापरवाई की है तो पोस्ट की हैडलाइन से चक्कर क्या या यासीन मलिक को यहां का मेडिया पूछता नहीं अमेरिका के मेडिया में आदे आदे पेच के चपते हैं उसके मतलब उसके पीचे अमेरिका की शह है और अमेरिका की शह है आप इस बात को ध्यान रखिए इसलिए आतंगवादी कभी यासीन मलिक पर हमला नहीं करते हैं क्योंकि वहां से इंस्ट्रक्शन है जो भी जम्मू कश्मीर में रहने वाले नेता अलग जम्मू करते हैं किसी पर आज तक अटेक नहीं हुआ और मुझे सबसे ज़्यादा दुख है कि भारत की सरकार भी सबसे ज़्यादा सुरक्शा उनी को देती है जो जम्मू कश्मीर को भारत से अलग करने की मागता है कि कई भारत सरकार को भी तो अमेरिका से आदेश नहीं है कि इनक काल्त के साथ नहीं है पाकिस्तान के साथ कभी होने वाला नहीं है। क्योंकि पुर्प्ते की पूछ बीस साल भी पक्थर नीचे दबाओ तो टीर्डी ही निकलते हैं और आपको ऐसा लगता है कि पाकिस्तान में अभी सेनिक राश्ट्रोपती है असेनिक आजये तो भी यह है कल बेनेजीर बुट्टो आजया नमाज शरीफ भारत के खिलाब उनक इंप्रनेशनल पॉलिटिक्स में और मुझे आप सभी भारत वासियों से निवेदन ये करना है कि अंतर राश्ट्री इस तरकी जो पॉलिटिक्स चल वही है जम्मू कश्मीर को भारत से अलग करो ताकि अमेरिका का सहने कट्टा महां बने उसके लिए आतंक बार को प्रोच मुझतका काम कि यह शर्तम आगा मिशंया मुखटा को अंपने पाकिस्तन के सांपाकिस्तान के साथ्षा कर वादभाध मिलकर चोड़वे लिए पनाओ के झ怎么了 च चोड़ प्रिए कि तुमिए तुम कहें हो पहली बैठ है कोई पाकिस्तान जो बगड़ कहता है एक भी आपकुवादी का नाम मतलों जो हमारे यहां रहता है हम वापस देने वाले नहीं है अब बात करो उसी दिन मन्मोहन सीब के प्रयास की हवादी करते है अपने साध्यातंत्र को उनके साथ शेयर कराया और उनसे का कि का समझेता एक्स्प्रेस में रंकांट वहा है पाकिस्तानियों काा自 बंब में मुंटाश है पाकिस्तानियों का हात शेयर .... सबूख दिये अभी यह सब फ़ीन से द 현 क्या क्या किया शाम को शिकायद की जॉर्ज बुश्टे कि देखो पाकिस्तां नहीं सुट रहा है ये कुछ तरह का खेल है कितों हओ देश को एक सो सबस्कुण के देशों के मानिक का सब्छकुन लिबं का सब्सक्राइब और तीसे आदमी को शिकायद कर रहा है कि डिवो इसको ठीक करूँ तुमारी ताकत नहीं है का अँवेट में चीज़ करो अबरिका ठीक करने वाला है क्योंकि अभी का आप सब इंतुस्तादियों को मैं भगत सिंह के जन्ब शताबली वर्ष करें एक संवेश कहें आए भाण सिंग मरस्कों खार विए वस्का शित व्यक्ति एक नाम नहीं है प्रसी किस बात का भारत में शादत का भारत में क्रांति य्विता 1 में अदेशकती का प्रसी कि क्योंकि 23 सारि क्मर में जो आदमी ठाट जाए उसके सचने हो भगत सिंग के जनुशनापनी दर्श पर हमें उनके जीवन से अगर सीख लेना है तो भगत सिंग बार बार कहते हैं कि देखो आजादी भारत की मिले को ठीक है आजादी के बात का भारत कैसा हो तो ज्यादा मैं अभी 28 सितंबर 2007 को भारत देश की सरकार जो 60 साल से सो रही थी थोड़ी अभी जगी है क्या जगी है बगत सिंग की जो डाइरी है उसको सरकार अभी पब्लिश करने जाए जो आज तक कमी पब्लिश नहीं की है अब जान दे बगत सिंग नियमित रूप से डाइरी में जेल में और जेल के बाहर तो उनके डाइरी के लिखे हुए चार सो असी पंदे हैं जिनको भारत सरकार में पुस्टक का रूप दिया है और वो 28 सितंबर 2007 की बाद आप सबको बिल जाएगा बगत सिंगी का तो गाव है खटकर करना वहां पर एक समारों रूप सब्सक्राइबगे वो डाइरी के कुछ पंदे पहले से भारत में रखे हैं आर्काइबश दिल्ली में कोह बड़ा सेंटर है आर्काइबश वाह में बहुत सिंग भारत आगे की बात करूं भारत आगे क्या होगा आजादी के बाद इस सपर बात को हुए तो कौन से रास्ते पर जाएगा अपार है पूजी वालती रास्ते पर जिस पर अमेरिका और इंडों के जैस्चा पर है या कोई दूसरे रास्ते पर या अपने रास्ते